हेलो फ्रेंज में हुने हाँ मैजिकल रेसिपीज में आपसे भी का स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं डिमे चॉप या फिर एक डेविल या फिर एक कटलेट की रेसिपी इसे बनानी के लिए हमें सबसे पहले आलू की मसाला त्यार कर लेना है चलिए इसे त्यार करते हैं पैन में दो टेबिल स्पून तेल गरम कर लें तेल गरम होने के बाद एक तेज पत्ता एक बड़ा बड़ी कटी हुई प्याज डाल कर दो मिनिट तक भून लें दो कटी हुई हरी मिर्च और एक टेबिल स्पून अद्रक लहसन का पेस्ट डाल कर इसे अच्छी तरीके से भून लें अब इसमें हाप टेबिल स्पून हल्डी पाउडर हाप टेबिल स्पून लाल मिर्च पाउडर हाप टेबिल स्पून जीरा पाउडर एक टी स्पून मीट मसाला और आधाथ छोटा चमच गरम मसाला डाल कर एक मिनिट तक भून लें अब इसमें उबले हुए आलू को मैस करकर डाले हमने यहाँ पर छे कटलिर बनाने के लिए चार आलू इस्तिमाड किया है इसे मिक्स्ट कर ले अब इसमें एक टीज़्पून कसूरी मेथी और स्वाध अनुसार नमक डाल कर आलू को मैस करते हुए भून ले आप किसी मैसर की मदद से आलू को अच्छे से मैस कर सकते हैं ताकि कटलिट बनाने के वक्त हमें असानी हो यह हमारी आलू फुन चुकी है आप इसे प्लेट में लिकाल कर ठंडा होने दे जब तक हमारी आलू ठंडी हो रही है तब तक हम बाकी की प्रॉसेस कर लेते हैं एक डेविल को कोट करने के लिए एक अंडे को तोड़ कर इसमें हाप टेबल स्पून काली मीर्च पाउडर और हाप टेबल स्पून नमक डाल कर इसे अच्छे से फेट ले नेक्स्ट एक प्लेट में एक टेबल स्पून मैदा और एक टेबल स्पून कॉन फ्लावर ले और इसमें भी काली मीर्च और नमक डाल कर मिक्स्ट कर ले उपर की कोटिंग के लिए हमें चाहिए ब्रेट क्रम्स ब्रेट क्रम्स में हाप टीज स्पून नमक डाल कर इसे भी मिक्स्ट कर ले होममेट ब्रेट क्रम्स की रेसिपी आपको मेरी चनल पे मिल जाएगी यहाँ पर हमने तीन उबलेवे अंडे को बीच में से कट कर छेपीस में भाग कर लिया है कटी हुई अंडों में थोड़ी सी काली मीर्च और थोड़ी सी नमक स्प्रिंकल कर लेंगे इससे हमारा स्वाद उभर के आएगा चलिए अब एक कोटिंग की प्रॉसेस में अंडों को इस तरीके से ढग देंगे ताकि अंडा दिखाई न दे इसी तरह हमने सारी अंडों को त्यार कर लिया है अब इस कटलेट को कौन फ्लावर और मैदा की मिसरन में डाल कर कोट कर लें ताकि ये आलू में एक्स्टा मॉस्टर ना रहे इससे हमारी कटलेट तूटेगी नहीं मैदे से लिकालने के बाद इसे अंडे में डीप करें और ब्रेट क्रम्स से अच्छे से कोट कर लें आप चाहे तो इस प्रोसेस को दुबारा भी कर सकते हैं अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें सारी कटलेट्स को कोट कर ले इसे फ्राई करने के लिए पैन में तेल को गरम होने दे जब तेल गरम हो जाए तब कटलेट्स को एक एक करके तेल में डाले और मीडियम फ्लेम पर ब्राउन होने तक फ्राई कर ले फ्राई होने के बाद इसे किचन टावल या फिर टीशू पेपर में लिकालने ताकि इसमें एक्स्ट्रा ओइल न रहे इसी तरह से आप सारी कटलेट्स को फ्राई कर ले अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक सेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जलूर करे एक डेविल एक कटलेट या फिर डिमेच चॉप बनकर तयार हैं आप भी इसे बनाईए और अपना एक्सप्रियंस मेरे साथ सेयर करें